जम्मू कश्मीर के अखनूर के गांव परगवाल और इंद्री पत्तन क्षेत्र को जोड़ने वाले एक सौ सत्रह करोड़ रुपए की राशि से बन रहे चिनाब दरिया पर पुल का काम जोरों से जारी है। इसको लेकर ग्रामीणों में काफी खुशी है। परगवाल की छह पंचायतों के करीब बत्तीस हजार ग्रामीणों के लिए ये पुल लाइफलाइन साबित होगा। परगवाल से खोड़ या खोड़ से परगवाल पहुंचने में पहले लोगों को अखनूर से होते हुए साठ किलोमीटर का सफर तय करना पड़ता था, जिसमें करीब तीन घंटे लग जाते थे। पुल बन जाने से महज पंद्रह मिनट में खोड़ पहुंच जाया जाएगा। इतना ही नहीं, नौकरी पेशा या अपने निजी व्यवसाय पर जाने वाले लोगों को भी खोड़ या परगवाल में पहुंचने के लिए काफ़ी परेशानी होती थी, लेकिन अब उनकी राह भी आसान हो जाएगी। लोगों का कहना है कि जब भी कभी पहले पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग की जाती थी तो हमें सुरक्षित जगह जाने के लिए बहुत मुश्किल होती थी, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान, दूसरी तरफ चिनाब दरिया। लोगों का कहना है कि अगर कभी भविष्य में पाकिस्तान फायरिंग करता है तो हमें सुरक्षित जगहों पर पहुंचने के लिए पुल हमारे लिए बहुत काम आएगा। इस दौरान लोगों ने सरकार का आभार भी जताया। आपको बता दें कि पुल की इस क्षेत्र के लोगों की बहुत पुरानी मांग थी। परगवाल और खोड़ एक ही सब डिवीजन के अधीन आते हैं। दोनों के बीच दरियाए चिनाब बहता है, लोगों का आना जाना भी लगा रहता है, जिससे उन्हें लगभग साठ किलोमीटर का सफर वाया अखनूर तय करना पड़ता था। वहीं चिनाब नदी पर पुल बनने से यह सफर लगभग पंद्रह या बीस मिनट के आसपास का रह जाएगा।
ऐसा है कि इस ब्रिज से हमें बहुत बेनिफिट है, क्योंकि हमें अगर <clears throat> जो डेढ़ घंटे का रास्ता है, दो घंटे का रास्ता है, उसको हमने एक घंटे में हमारा वो पूरा हो जाएगा। और हमारा जो इधर व्यापार मंडल है उसको भी फ़ायदा होगा, बाकी जो बच्चे आने जाने वाले हैं उनको भी फ़ायदा होगा। कॉलेज इधर हमारे बन रहा है अभी, तो जो मतलब परगवाल के बच्चे भी इधर आराम से आएंगे और कम टाइम में मतलब जो हमारा काम है वो पूरा हो जाएगा। और इसमें हम गवर्नमेंट को यही रिक्वेस्ट करते हैं कि मतलब जितना जल्दी हो सके इसको मतलब ब्रिज को तैयार किया जाए।
परगवाल से इंद्री पत्तन बनने जा रहे इस ब्रिज का बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए महत्वपूर्ण है। परगवाल एक बॉर्डर से सटा हुआ इलाका है। एक तरफ परगवाल पाकिस्तान की तरफ से और दूसरी तरफ दरिया चनाब से फंसा हुआ है। पर पाकिस्तान एक कायर मुल्क है। आए दिन परगवाल में फायरिंग होती थी, आजकल परगवाल में फायरिंग बंद है। अगर फ्यूचर में परगवाल में फायरिंग होती है तो ये ब्रिज हमारे लिए इवैक्यूएशन का काम करेगा, इवैक्यूएशन का काम करेगा। खोड़ तहसील और परगवाल तहसील के जो लोग हैं वो लोग एक दूसरे से मिल पाएंगे। जो लोग ड्यूटी करने के लिए खोड़ या जोड़ियाँ जाते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आए दिन जो रेवेन्यू के काम या फूड कॉरपोरेशन के काम या तहसील के काम जितने भी हैं वो सारे खोड़ से होते हैं। आज के समय में लोगों को परगवाल से खोड़ की तरफ जाने के लिए अखनूर से होते हुए तीस से चालीस चालीस किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है और काफ़ी समय बर्बाद होता है। और पाकिस्तान की आए दिन फायरिंग की वजह से ये रास्ता बंद हो जाता है। पाकिस्तान एक कायर मुल्क है। हम ये उम्मीद नहीं कर सकते कि आगे आने वाले समय में पाकिस्तान फिर शांत रहेगा। अगर पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग होती है तो ये ब्रिज हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा और हमारी कनेक्टिविटी बाकी जम्मू के साथ, खोड़ के साथ बनी रहेगी। धन्यवाद।
ये जो हमारा इंद्री परगवाल ब्रिज है ये लगभग एक सौ सत्रह सी आर का है, एक सौ सत्रह करोड़ का। इसकी लेंथ जो है हमारे ब्रिज की सोलह सौ चालीस मीटर है along with approach roads. Indri end पे ये दो पॉइंट चार किलोमीटर है और परगवाल एंड पे ये आठ सौ मीटर है।
ये हमारा जो कंप्लीशन टाइम है इसका, ये हमारा इसको हम दिसंबर चौबीस तक कंप्लीट करने जा रहे हैं। ये थोड़ा सा डिले हो गया ड्यू टू कोविड की वजह से, ये थोड़ा सा उसकी वजह से डिले होने का काज है इसका जो डिले हुआ है। बाकी जो इसका जो ब्रिज का काम है, ये हमारे इसमें अड़तीस पायर हैं, दो अबटमेंट हैं। हमारा अड़तीस में से बाईस पायर का जो काम है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया है। जो अठारह का है वो हमारा काम अभी इस वक्त जो है वो बहुत ही तेज़ प्रोग्रेस में चल रहा है। इसको हम दिसंबर चौबीस में इसको हमने ख़त्म करने का इसका हमारा टारगेट है।
साई ओम पावर सिस्टम लाए हैं अब नवरात्र और दीपावली को लेकर विशेष ऑफर। एक चार्ज पर एक सौ बीस किलोमीटर माइलेज देने वाले made in India Exide Neo Bharat e rickshaw अब मिलेगा मात्र एक लाख बयासी हजार रुपए में, जबकि बारह सौ वाट की मोटर के साथ एक्साइड नियो ई रिक्शा मिलेगा अब सिर्फ दो लाख बाईस हजार रुपए में। एक्साइड नियो अब आया है नए रंगों व फीचर्स के साथ। मजबूत बॉडी, शानदार डिजाइन, आरामदायक राइड और असाधारण खूबियों से लैस नए जमाने की इस ई रिक्शा में मिलेगा रियर व्यू मिरर जो एल सी डी डिस्प्ले में बदल जाए और ड्राइवर को बिना सर घुमाए गाड़ी को बैक करने में मदद करे। इस तकनीक में पहली बार पीछे कैमरा लगाकर ये अनूठी विशेषता प्रदान की गई है। चमकदार व ज्यादा तेज इंडिकेटर, लंबे समय तक चलने वाली बैटरी, बेहद शानदार L C D instrumentation panel, मनमोहक आवाज वाले speaker, F M system, flexible roof के बदले बहुत ही सख्त उच्च ग्रेड की मेटेलिक रूफ, इनबिल्ट चार्जर, नए सुरक्षित रिम और अधिक पावर की मोटर के साथ बेहतरीन सस्पेंशन जो दे झटकों से आराम। तो देर किस बात की, आज ही आएं और अपना Exide Neo e rickshaw book करवाएं। हमारा पता है Sai Om power system, last Matador stop, Anand Nagar, Bohri, Jammu. Jammu संभाग में डीलर बनने के लिए संपर्क करें zero one nine one two double five four three six zero. Jammu Kashmir की खबरों के लिए जुड़े रहिए jk update के साथ।